विल्कम बैं तो चार्टिस तुका और सौचिंग वाइचा टेक्सू गाइस इन दिस वीडियो में आपको उताने हो कि अगर आप लोग एक यूटूबर हैं तो आप लोग के मन में एक सवाल जो होगा जो कि गाइस थमनेल वाला मतलब कि आप लोग ये सोचते होंगे कि जिनका थमनेल अच्छा रहता है जैसा कि आप जानते हैं कि जिनके वीडियो में थमनेल अच्छा रहता है उनकी वीडियो अच्छे खार से रैंक करती है और अच्छे खार से भीवाते हैं तो thumbnail guys बनाने के तो बहुत लोगों के पास तरीके होते हैं लेकिन thumbnail बनाने के साथ-साथ guys उसमें quality रहना जरूरी है जो की माइने रखता है क्योंकि लोगों को जब वीडियो पे click करते हैं तो उनको thumbnail देखके click करते हैं और thumbnail जब guys quality रहेगी न तो उसका सब कुछ अच्छा रहता है और यहाँ पे guys हम आपको एक ऐसी मतलब tricks बताएंगे जिसकी मदद से guys आप अपने thumbnail पे अच्छी खासे quality ला सकते हैं प्रस अच्छी खासे thumbnail बना सकते हैं जैसा कि मैं बनाता हूँ इस वीडियो में आपको इसी की बारे में बताएंगे इसकी लिए आप इस वीडियो को देखते रहे हैं और अगर आप में चलतना है च्छी को जरूर सब्सक्राइब करिए और welcome to the part वीडियो को नोटिफिक्रिक्रिक्रिशन आप तो बच्छी चलेगा इस वीडियो को करते हैं तो यहां पर Thumbnail को होने के साहथ बहुत लोग को स्कुर्ण के आप compliance से तömनियो बनाते हैं लेकिन कृस्टेव होने के साहथ थमनियो को पता हूं बनाने अच्छे तरह से पोटो डाले लेकिन उसमें हमें quality नहीं मिलती लेकिन guys यहाँ पे thumbnail में quality लाने से main होता है चाहे आप कितने प्रकार के design बना दे अगर आपके thumbnail में quality नहीं यह तो guys वो design विल्कुल खराब है और इसमें आप देखते होंगे कि मेरा जो मैं thumbnail बनाता हूँ उसमें quality बहुत अच्छी लगती हो और सब कुछ एकदम clear clear देखता है तो वो guys मैं pixel app से मैं भी thumbnail बनाता हूँ जो आप को यूज करते हैं वो भी मैं यूज करता हूँ लेकिन मेरा जो यूज करने का तरीक है वो थोड़ा सा अलाग है और इसमें मैं आपको ये भी बताऊँगा कि मैं किस प्रकार से इतने अच्छे तरह से thumbnail बनाता हूँ जो guys चलिए आपको screen record लेचर की बताती कि आप कैसे इससे यूज कर सकते हैं जो guys चलिए आपको बताती कि आप अपने pixel lab से अपने youtube के लिए best thumbnail कैसे बना सकते हैं इसके लिए simply आपको करना है किया आपको अपना जो pixel lab application से उसे open करना है और अगर आप धेर दिन से मतलब open मतलब उसे यूज करना है तो आप पहले उसे जाके update करिए और guys उसके बाद open करने के बाद simply आपको करना क्या है आपको guys आपका जो pixel lab ना वो कुछ इस प्रकार से आपका open हो जाएगा जहां पर आपको सबसे पहले तो आपको youtube के लिए आपका जो image size है उसको guys यहां से आप youtube thumbnail में select करिए और उसके बाद okay पर click कर दिए यूटूब thumbnail के जाज़ा हो जाएगा तो simply आपको यह जो text है इसे delete करना है और आपको guys यहां पर सबसे नीचे white वाले background पर आ जाना है और guys उसके बाद simply आपको तो सबसे पहले यहां पर एक image लेने की ज़रूत तो simply आपको आपको आपके gallery में जाना है import photo में जाना है और उसके बाद guys आपको जो भी images लेना है आप यहां से ले सकते हैं जैसे कि माल लिजे कि मैं यह वाली images ले लेता हूं तो इसकी जो मतलब size 16 ratio 9 कर दिए क्योंकि जो YouTube वह 16 ratio 9 इसे लेक करता है तो guys इस images को माल लिजे मैं select कर लेता हूं जो कि ऐसे रहेगा तो ऐसे आपको कर देना है और guys इसमें आपको जाके इसमें एक आपको shadow लगा देना है ताकि यह आपको दिखे और उसके बाद okay पे click कर देना है तो इस प्रिकार से कुछ हो गया और उसके बाद आप guys यहां पे कुछ text भी लिख सकते हैं जो आप लिखना चाते हैं लेकिन अगर आपको attractive बनाना है तो आपको यहां पे question mark लगाना पड़ेगा जो कि guys मैं लगाता हूं तो आपको यहां पे इस question mark को लेना है और इसे डोके पे click करना है और guys उसे ऐसे size इसकी बड़ी करनी है और इसका जो AB font, meme font तो यह वाला कर देंगे और इसको guys bold में जाके इसे थोड़ा सा आपको cut कर देना है जिसके बाद इसकी size थोड़ी से पतली हो जाएगी और इसके बाद guys कुछ इस प्रकार से आपका जो थमने ले वो हो जाएगा तो यह लगाने के बाद इसको आपको करना कहना आपको स उससे select करना है तो आप मालेजे कोई भी font select कर सकते हैं तो आपके लिए based होगा यह वाला font यह वाला font आपके लिए based होगा उसके बाद इसे ऐसे करना है और guys इसको size जो इतनी करने के बाद आपको थोड़ा सा इसे नाद नीचे लाना है और उसके बाद guys इसमें आपको एक ऐ सफेद ले लेता हूं सफेद लेने के बाद simply आपको इसका जो stroke है इसकी background को ले लिजिए उसके बाद इसमें shadow लगा दीजिए जिसके बाद guys यह best हो जाएगा और आप देख सकते हैं कि मेरा जो thumbnail वो पूरी तरह से बनके तयार हो गया तो इस तरह से तो हमारा थमने तयार हो कोई png कोई logo बना रहें तो आप guys यहाँ पे png पे select करेगा लेकिन अगर thumbnail बनाते हैं तो आप को जेजीपी करना पड़ेगा उसके बाद quality वाला options मिलता है जो की mind mind रखता है तो यहाँ पे सबसे नीचे आने यहाँ पे आप ultra पे कर देते हैं लेकिन ultra पे नहीं करना चाहिए कि अल्टराफ करने के बाद इसकी जो size है 2MB से जादा हो जाते हैं जो की YouTube thumbnail के लिए support नहीं करती तो आपको very high पे click करना है उसके बाद guys save to gallery पे click कर देना है और guys उसके बाद आज आएगे और जिसके बाद मैं आपको ले चलके phone में दिखाता हूं तो guys आप इस thumbnail को देख सकते कितना जादा मतलब guys इसमें quality आ गए और एक एक चीज गाइस एक दब बराबर से दिख रहा है और guys अगर मान लिजे कि आप जो ऐसे बनाना चाहते हैं जो कि मैंने बनाया है तो इसके लिए guys आपको जो मैंने आपको एक lightroom की editing वाले वीडियो दिये आप जाकि guys उसे यूच कर सकते हैं और जिसके बाद guys आप ये color यूच कर सकते हैं जिसके बाद thumbnail और attitude हो जाएगा आप पिक्सल ले में एक अच्छी तरह से thumbnail कैसे बना सकते हैं जो कि guys main माईने रखता है YouTube के लिए और यहां पे guys आप एक और application यूच कर सकते हैं lightroom जिससे guys मैं अपने thumbnail का जो photo उसका color change करता हूँ खैर photo तो आप अच्छी खासे खीच भी लेते होंगे तो अगर आप photo अच्छी तरह से खीच लेते हैं तो उससे इस प्रकार से try करके उसके बाद guys इसे thumbnail में यूच करिए तो यही कुछ मैं को उताना चाहता था आई यूप आपको समझ भी आगवगा कि आप best quality वाला thumbnail कैसे बना सकते हैं वो भी मेरे तरह सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो चलेक तो लाइक जरू करिए अपने दोस्तों साथ सेर करिए और अगर आप में चालते नाचाव को जरू सब्सक्राब करिए और बेल कुन दाते हमार वीडियो को नोटिफिकेसन आप तो कोच है मिल लगए व क्यnezा मैं टूस्धिकेसन भीनसे दोस्तों तोसंधिकेसन दोसंधिकेसन देगी taught दोस्तों आपिए यू इंद ओल्सुराचीजोएषद सेर ककेसे करिक ते का समयों झाप जूस्तों ध्लाइज BloM refresh क्यूस्तों आपट और पूच्म्छं में टॉस्तों खल्लाहिएू इपला Elle